आप सभी कक्षा चौथी कक्षा 4 के छात्रों का स्वागत है। छात्रों, आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा 4 जो आपका विषय भाषा भारती हिंदी है उसके एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका वर्ष 2023-24 के पाठ 6 यानी कि मेरा एक सवाल का संपूर्ण प्रश्नोत्तर बताने वाले हैं। तो छात्रों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले आपके पाठ 6 में बहुविकल्पीय प्रश्न है। प्रश्न क्रमांक 1 है, अन्नदाता किसे कहा जाता है? तो अन्नदाता किसे कहा जाता है? आपका उत्तर आ जाएगा किसान को, है ना, क्योंकि किसान ही हमें अन्न देता है। दूसरा प्रश्न है, डाटा डटा रहूँगा मैं सीमा पर वाक्य में मैं शब्द है। तो देखो ये मैं मैं जो शब्द है ये आपसे पूछा गया है कैसा शब्द है। तो एक कैसा शब्द है आपका? सर्वनाम शब्द है। मैं, तुम, वो, बे, ये सब कैसे शब्द हैं? सर्वनाम शब्द हैं। तो आपका उत्तर क्या जाएगा? सर्वनाम। फिर छात्रों आपका अगला प्रश्न है, अति लघुत्तरीय प्रश्न है, एक शब्द वाक्य में उत्तर लिखिए। भारत की राष्ट्रीय ध्वज को क्या कहा जाता है? तो उत्तर आ जाएगा भारत की राष्ट्रीय ध्वज को क्या कहा जाता है? तिरंगा कहा जाता है। फिर कौन करेगा मेरा आंगन हरा भरा खुशहाल, वाक्य में युग्म शब्द को छांट कर लिखिए। तो यहाँ पर युग्म मतलब जो कि डैश लगा हो जिसके बीच में, है ना, तो और एक जैसे शब्द हो, तो ये आपका हरा भरा जो है डैश लगा है और एक जैसे शब्द है, तो आपका उत्तर किया जाएगा हरा भरा। फिर खेतों में कौन कौन से अनाज उगाए जाते हैं, कोई दो अनाजों के नाम लिखिए। तो उत्तर आ जाएगा गेहूं और मक्का। आप धान भी लिख सकते हो, धान भी उगाई जाती है, है ना। धान के अलावा क्या उगाया जाता है? उड़दा, उड़द जिसे हम उड़दा कहते हैं, उड़द उगाई जाती है, मूंग की फसल उगाई जाती है, है ना, ये सब आप लिख सकते हो। वैसे उड़द और मूंग के बाद हम देखते हैं छठवां प्रश्न है, चित्र देखकर बताएं कि हमारे राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग हैं। तो हमारे राष्ट्रीय ध्वज में 3 रंग होते हैं, केसरिया, सफ़ेद और हरा, है ना। वैसे छात्रों यहाँ पर जो गेहूं और मक्का लिखिएगा क्योंकि उड़द और मूंग तो दालें हो जाएंगी, यहाँ पर अनाज पूछा है, तो गेहूं धान भी लिख दीजिएगा या मक्का चल जाएगा। हाँ ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं छात्रों, आपका लघुत्तरीय प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक 7, हम फसलों का उत्पादन कैसे बढ़ा सकते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। तो हम फसलों का उत्पादन भूमि की उर्वरक क्षमता को बढ़ाकर बढ़ा सकते हैं। फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए हम खादों का भी उपयोग कर सकते हैं। फिर आठवां प्रश्न है, भारत माता अपने गौरव बढ़ाने के लिए विद्यार्थी से क्या अपेक्षा रखती हैं? तो यहाँ पर उत्तर आएगा, भारत माता अपने गौरव बढ़ाने के लिए विद्यार्थी से पढ़ लिख कर ज्ञान का दीप जलाने की अपेक्षा रखती हैं। नौवां प्रश्न है, यदि सैनिक ना होते तो हमारे देश में क्या होता? तो उत्तर आएगा, यदि सैनिक ना होते तो हमारे देश की सीमा पर तैनात कौन रहता और हमारे देश में शत्रुओं का आतंक बढ़ जाता, हमारे देश की रक्षा नहीं हो पाती। यह आपका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद छात्रों आपका दसवां प्रश्न है, शिक्षक भारत के विकास के लिए क्यों ज़रूरी हैं, लिखिए। तो शिक्षक भारत के विकास के लिए ज़रूरी है क्योंकि शिक्षक ज्ञान विज्ञान सिखाकर सत्य की आचरण, सत्य का आचरण ढालने एवं पढ़ा लिखा कर ज्ञान का दीप जलाते हैं। अगला प्रश्न है छात्रों, दीर्घ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में प्रश्न क्रमांक ग्यारहवा, मेरा एक सवाल कविता में भारत माता को किन किन से अपेक्षाएं हैं और क्यों, विस्तार से अपने शब्दों में लिखिए। तो उत्तर आएगा, मेरा एक सवाल कविता में भारत माता को किसान, सैनिक, मजदूर, विद्यार्थी एवं शिक्षक से अपेक्षाएं हैं, क्योंकि किसान खेतों में अन्न उगाता है, सैनिक देश की रक्षा करते हैं, विद्यार्थी पढ़ लिख कर ज्ञान का दीप जलाता है एवं मजदूर खेतों में मेहनत कर उत्पादन बढ़ाता है। यह आपका उत्तर हो जाएगा। फिर आप देख सकते हो किसान, सैनिक, शिक्षक, विद्यार्थी और मजदूर, है ना, तो का हमेशा देश की खुशहाली में क्या योगदान है? तो उत्तर आएगा किसान, किसान खेतों में अन्न उगाता है। फिर सैनिक को पूछा गया तो सैनिक में आपको डैश करके लिखना है, सैनिक हमारे देश की रक्षा करते हैं। शिक्षक, शिक्षक में डैश करके शिक्षक पढ़ा लिखा कर ज्ञान का दीप जलाते हैं, है ना, आप लोग को पढ़ाते हैं लिखाते हैं। विद्यार्थी, तो विद्यार्थी ही पढ़ लिख कर ज्ञान का दीप जलाते हैं। अब विद्यार्थी ही पढ़ लिख कर सैनिक बनेगा, शिक्षक बनेगा, है ना, किसान भी बनेगा, इस टाइप से होता है। फिर मजदूर, तो मजदूर में से मेहनत कर उत्पाद बढ़ाते हैं, खेतों में मेहनत कर उत्पाद बढ़ाते हैं, कंपनियों में, फैक्ट्रियों में मजदूर काम करते हैं, बिना उनके काम करे कैसे काम होगा? तो ये आपके पॉइंट रहेंगे। इसके बाद छात्रों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मित्रों को वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। अगले वीडियो में हम आपको पार्ट सात के उत्तर बताएंगे। जब तक के लिए thanks for watching, धन्यवाद।